असलालेकुम दोस्तों वेलकम टू दस्तरख्वान आज हम बनाएंगे मलाई रोल जो खाने में बेहद लजीज और टेस्टी होता है मूह में गुल जाने वाला यह हमने छे पीस ब्रेड ले लिया है इसके हम केनारे निकाल देंगे साइड इस तरह से सारे ब्रेड के हमें केना और यह जो साइड बजी हुई है इसके हम ब्रेड क्रम्स बना लेंगे तो यह देखे हमारे सारे ब्रेड हमने कट कर लिये हैं और यह साथ बदाम है साथ आठ पिस्ते हैं इसका हम पाउडर बना लेंगे आधा कप हमने दूद लिया आधा कप मिल्क पाउडर और यह जो हमन पाउडर बनाकर रखा था बदाम और पिस्ते का उसको डाल दिया है और इसमें अब हम डालेंगे हाफ टी स्पून इलाइची पाउडर और टूटे बिल स्पून हम इसमें डालेंगे मिल्क मेट आप चाहें तो शक्कर का भी इस्तिमाल कर सकते हैं मीठा आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं यह देखिए और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे हमें अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है इसको हमने मिक्स कर लिया कि कोई गाठे ना रहें इसमें और अब हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून नारियल का बुरादा डेजिकेटेड कोको और इसको भी डालकर हम अच्छे से mix करेंगे, यह सब अच्छे से mix हो चुका है, अब इसे हम flame on करके चड़ा देंगे, यह देखे हमने flame on कर दी है, और इसे हम चलाते रहेंगे, कि ये मावे की शकल में आ जाए मावे की तरह बन जाए हमें इसे इतना पकाना है ये चार से पाच मिनट में तैयार हो जाएगा और इसे हम चलाते रहेंगे कि ये तले से न लगे ये इस तरह से हमें चलाना है लगातार यह देखे यह गाढ़ा होना शुरू हो गया है इसे हमें और पकाना है और यह हमने 3 टेबल स्पून भरके इसमें मलाई डाल दी है मलाई से इसका टेस्ट बढ़ जाता है और इसमें घी डालने की हमें अलग से जरूरत नहीं है तो इसको ही हम गढ़ा कर लेंगे ये देखिए ये मावे की शकल में आ चुका है थोड़ा सा बस इसे हमें और पकाना है और इसमें अब हम फूट कलर डालेंगे पेंक फूट कलर डालेंगे ये देखिए तीन से चार भूंद और इसे अच्छे से mix कर लेंगे कि ये एक सार हो जाए और अब हम flame off कर देंगे थोड़ा ये ठंडा हो जाएगा तब तर और ये जो bread के pieces है इसे हम balance से इस तरह से चप्टा कर लेंगे, बेल लेंगे सारे pieces को तो इससे roll बनाने में आसानी होती है तो हमें सारे rolls सारे bread को इसी तरह से बेलना है ये हमने 6 piece bread ली है इनको हम इस तरह बेल के हमने तयार कर लिया और ये हमने flame on करके आधा लीटर दूठ चड़ा दिया है इसे हमें आधा करना है हम इतना पकाएंगे कि ये आधा बचे इसको बहुत गाढ़ा नहीं करना है बस ये आधा हो जाए तब तक ही हम इसे पकाएंगे तो आप देख सकते हैं इसमें boil आने लगा है अच्छी तरह से इसे हम चलाते हुए पकाएंगे आप मेरे इंस्टाग्राम पेज और फेस्बुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं और मेरे चैनल को भी आप सब्सक्राइब कीजिए अपना प्यार दीजिए अब ये दूद लगभग आधा हो रहा है थ्री टेबिल स्पून हम इसमें milk made डाल देंगे आप यहां पर भी शक्कर का इस्तमाल कर सकते हैं मीठा कम ज्यादा आप अपने टेस्ट के साप से रख सकते हैं ये देखिए हमने थ्री टेबिल स्पून इसमें milk made डाल दिया है और इसे हम चला लेंगे ये दूद पकते हुए आधा हो चुका है अब हम इसमें वन टी स्पून रोज वाटर डालेंगे आप केवडा भी डाल सकते हैं और ये मावे के हम छोटे छोटे रोल बना लेंगे ये इस तरह से हमें सारे रोल तयार करना है ये खाने में बहुत टेस्ती लाजवाब बन कर तयार होते हैं मलाई रोल बिल्कुल मूँ में घुल जाने वाले तो इस तरह से हम सारे रोल तयार करेंगे आप देख सकते हैं ये बहुत आसानी से बहुत जल्दी घर पर बन जाने वाली sweet dash है अब हम ये roll को ऐसे रखेंगे और इसे tight इसका हम roll तयार करेंगे इसे दबाते हुए इस तरह से हम दबाते हुए इसका roll बना लेंगे तो ये हमारा roll तयार हुँ चुका है सारे roll हमें इसी तरह से तयार करना है और इसे हम साइट से भी दबा देंगे थोड़ा प्रेस करेंगे और सारे रोल हमारे तयार हो जाएंगे देखे इसको हमने दबाते हुए इसका हमने रोल तयार कर लिया है और अब हम आपको दिखाते हैं कि अगर रोल बनने में दिक्कत हो, तो हम किस तरह से तयार करेंगे। ये हमने ब्रेट के पीस लिया और इस पर हमने ये जो रोल बनाकर रख़ा था मावा उसको लापेटा और उसपर हम जो धूद पका कर रखे हुए है गाढ़ा करके। इसको हम लगा देंगे। तो इससे आसानी से रोल फोल्ड हो जाएगा, ये देखे, सारे रोल हमने तयार कर लिए, हम ये जो हमने दूद पका कर रखा था, इसको हम डाल देंगे, ये बहुत सौफ्ट पिलकुल मूँ में घुल जाने वाली रस्म लाई है, तो आप इसे ज़रूर ट्राइ करिएगा, ये हमने इस पर डाल दिया दूद, अब इसे हम कुछ पिस्ते और बादाम से इसकी गार्निशिंग करेंगे, इसको सजा देंगे, तो इस तरह से हमें पिस्ता और बादाम डालना है, आपके पास जो मेवे हो, आप वो डाल सकते हैं, आप इस पर नारियल का बुरादा भी ड इस पर ये हमारे शानदार मलाई रोल बनकर तयार हो चुके हैं, जो खाने में बेहत लजीज और जाइकेदार हैं, आप इसे पहले से भी बनाकर रोल तयार कर सकते हैं, जब आप कहां गैस्त आ जाएं तो आप इसे फॉरन सर्व कर दीजे, ये देखिए, ये हमारा शानदा मलाई रोल बनकर तयार है, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती हो, तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूले